बारत और उस्ट्रेलिया के बीच खेला जा रहा सिड्नी टेस्ट मार्च बेहद इंट्रेस्टिंग हो गया है जिहां आपको बता दें कि आस्ट्रेलिया के 338 रनों के जवाब में बारते टीम की तरफ से रोहिच शर्मा और शुबमन गिल ने पारी की शांदार शुरुवात दिलवा दी है आपको बता दें कि करीब 46 रन बोर्ड पर टिम इडिया ने लगा दिया है लेकिन 16 वे ओर में हिट मैन का तूफान का पी उफान मार रहा था दरसल आपको बता दें कि इससे पहले 14 वे ओर म लेकिन इसके बाद जब लेट को पिक कर लिया तो रोहिच शर्मा ने आगे निकल कर लॉंगाउन पर नीथन लायन को लंबा छक्का टांग चिए जिसे देखकर पूरा स्टेडियम हेरान रहे गया और आपको बता दें कि निथन लायन खुद भी हेरान रहे गया है अमोमन ने रई भी आप्सी कर रहें तो फिर वो नहीं बख़ने वाले। ANP Newsroom के डपो